हेलो दोस्तों, welcome to our official YouTube channel Exam Concept पे। आज हम बात करेंगे G.B Shaw यानी जॉर्ज बर्नार्ड शॉ की बहुत ही फेमस एक ड्रामा है Arms and The Man. यह दोस्तों इसकी इंपॉर्टेंट इतनी ज़्यादा है कि यह यूनिवर्सिटियों की कई सारी कॉलेजेस में, सिलेबस में और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इसको प्रिस्क्राइब किया गया है। दोस्तों अगर जॉर्ज बर्नार्ड शॉ की अगर बात करें तो बेसिकली इन्होंने जब इसको कंपोज किया अठारह सौ चौरानवे में इसको कंपोज किया गया। अच्छा, और इसको कंपोज लिखते हैं अठारह सौ चौरानवे में। अब जब पब्लिकेशन की बात आएगी तो अठारह सौ अंठानवे में इसको पब्लिश किया गया, इतने ध्यान रखिएगा। बेसिकली Arms and Man एक एंटी रोमांटिक कॉमेडी है। यह एंटी रोमांटिक कॉमेडी के रूप में वार की फ्यूटिलिटी को बताती है, वार की व्यर्थता को इसमें डिस्क्राइब किया गया है। बेसिकली यह प्ले इतना फेमस है, इतना फेमस है कि G.B Shaw का करियर यहीं से प्रसिद्ध होना शुरू हो गया। इसी पब्लिकेशन के बाद G.B Shaw ने इसको जैसे ही लिखा, इसके बाद इसकी प्रसिद्धि के कारण G.B Shaw का भी नाम हाई और फेम को शुरू हो गया। आइए दोस्तों शुरू करते हैं बिना बिना समय व्यर्थ के Arms and Man के। जब Arms and Man की हम बात करेंगे तो सबसे पहले इसके कुछ मेजर्स करेक्टर हैं। इसके ओवरऑल थ्री एक्ट, ये प्ले तीन एक्ट में लिखा गया है, इतना ध्यान दीजिएगा, बहुत ज़्यादा बड़ा प्ले नहीं है, तीन एक्ट में प्ले है। इसके कैरेक्टर पे बात करते हैं। इसके जो भी कैरेक्टर है मैं लाइन बाय लाइन आपको बताता हूँ। देखिए इसमें टोटल सात कैरेक्टर हैं। सेवन कैरेक्टर में सबसे पहले पेटकॉफ फैमिली आती है, जिसमें पेटकॉफ फैमिली में तीन मेंबर रहते हैं और तीन मेंबर के अलावा दो नौकर रहते हैं, जिसमें मेजर पेटकॉफ जो एक बल्गेरियन आर्मी में मेजर्स हैं, कैथरीन पेटकॉफ उनकी वाइफ हैं जो एक हाउस वाइफ का काम करती हैं, पूरे घर को ही संभालती हैं। और दोस्तों एक इंटरेस्टिंग चीज़ यह है कि ये जो परिवार है पेटकॉफ परिवार, एक अपने समय का, अपने सोसाइटी का सबसे धनी और फेमस परिवार रहता है, ठीक। और इन दोनों की एक डॉटर रहती है, वो डॉटर है रैना। रैना जो इन काफ़ी रोमांटिक रहती है, इसकी एज ट्वेंटी थ्री रहती है, तेईस साल की रोमांटिक गर्ल है और यह चीज़ों को बहुत ही लाइट वेट में लेती है, अपने में खुश रहती है। और इसके दो नौकर हैं, लाउका और निकोला। लाउका इनकी फीमेल सर्वेंट रहती है और निकोला मेल सर्वेंट रहती है। जब लाउका की हम बात करते हैं तो बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही सुंदर और हाई एम्बिशियस गर्ल रहती है। उसको ये पता रहता है कि मैं इतनी सुंदर हूँ, मैं ये हूँ, मैं क्यों एक नौकरानी हूँ, वो आगे जाने की सोचती है। जबकि निकोला क्या है, इसके अंदर सर्वेंट के ही गुण रहते हैं और ये कहीं ना कहीं अंदर से अपने आप को स्वीकार कर लिया रहता है कि मैं सर्वेंट हूँ, इसी में खुश है। और इस Arms and Man कहानी के जो इम्पोर्टेंट पार्ट आते हैं, सर्जियस और ब्लंट चिली। जो सर्जियस है पेटकॉफ के साथ आर्मी में हेड है और यह कहीं ना कहीं एक जो है ये भी रायना का फियांसे है और इसका अट्रैक्शन जो होता है लौका के साथ कहीं ना कहीं प्यार डेवलप होता है। इसको कहानी में हम आगे समझेंगे। और इस कहानी का हीरो ब्लंट चिली, जो ब्लंट चिली है ये स्वीट सोल्जर रहता है सर्बियन आर्मी में, जो लड़ाई करता है और यह इसकी शादी रैना से होती है और कैसे परिस्थितियों में इनकी शादी होती है, कैसे आगे चीज़ें बढ़ती हैं, आइए पूरी कहानी को हम देखते हैं। अगर कहानी की बात करें तो इसमें पहला एक्ट जो है, एक्ट फर्स्ट, जिसकी शुरुआत हम देखेंगे 1885 का विंटर सीजन का समय रहता है। 1885 का विंटर सीजन का रात का समय है और रात के समय में रैना पेटकॉफ जो है अपने कमरे में बेड चैम्बर में लेटी हुई रहती हैं, आराम करती हैं और तभी उस चैम्बर में उसकी माँ आती है, उन्हें बताती है अपने माँ को कि माँ जब आती है कि कैसे जो सर्बिया और बल्गेरिया में वार चल रहा था वह वार अब ख़त्म होने वाला है और सब लोग वापस आने वाले हैं। उसी समय उनकी नौकरानी जो है लौका इंटर करती है और कहती है, मैडम स्ट्रीट में जो है बहुत सारे सोल्जर घूम रहे हैं, गोलियां चल रही हैं, आप लोग दरवाजे और खिड़कियां बंद कर लीजिए। तो वो जल्दी जल्दी दरवाजे और खिड़कियां बंद करने लगती है। तभी रैना कहती है, सुनो लौका, आप यहाँ से जाओ, मैं दरवाजे और खिड़कियाँ खुद ही बंद कर लूँगी। और वहाँ से लौका चली जाती है। लौका जब चली जाती है तो वह इतना खुश हो जाती है कि सर्जियस जो रहता है उसकी रूम में एक फ़ोटोग्राफ रहती है। फ़ोटोग्राफ्स को वो लेके अपना चूमने लगती है, उससे बातें करने लगती है, उसको बताती है कि तुम मेरे हीरे हो, तुम ए हो। उससे बहुत एक रोमांटिक फीलिंग वहाँ पे जनरेट करती है। और उससे बात करते ही करते कब वह रैना सो जाती है, उसको नींद आ जाती है, उसको पता ही नहीं चलता है। जब अंधेरे में वह सो जाती है तो उसके कमरे में खिड़कियाँ वह बंद करना उस समय भूल जाती है। तो खिड़की से और उसी समय पाइप के रास्ते चढ़ के एक सैनिक, एक सोल्जर यानी एक सैनिक उसके कमरे में आ जाता है। अब यह सैनिक कौन है आगे आपको पता चलेगा। एक सैनिक एंट्री कर जाता है और पिस्तौल दिखा के रैना को डराता है और बताता है कि अगर तुमने, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, बस मुझे छुपने की जगह दे दो, अगर तुमने किसी को बताया तो मैं तुम्हें हर्ट कर सकता हूँ। तो जिससे रैना ने क्या करती है इस चीज़ को वह काफ़ी देख लेती है और उस जो सैनिक रहता है उससे रैना को बोलता है तुम डरो नहीं। तो रैना कहीं ना कहीं कहती है तुम्हें क्यों लग रहा है कि मैं डर रही हूँ, क्योंकि वो कहीं ना कहीं ब्रेव गर्ल भी रहती है। तभी अचानक उसकी जो नौकरानी रहती है लौका, लौका आती है और दरवाज़ा खटखटाती है क्योंकि उसका दरवाज़ा बंद है, और खटखटाती है और कहती है मैडम, रैना को बोलती है कि मैडम दरवाज़ा खोलिए, हमारे साथ कुछ सोल्जर्स हैं जो आपकी रूम की तलाशी लेना चाहते हैं, क्योंकि मोहल्ले वालों ने देखा है कि पाइप के रास्ते आपके कमरे में कोई अनजान आदमी जो है आपके कमरे में प्रवेश कर गया है। तभी सैनिक क्या करता है, लौका को बताता है, रैना को बताता है कि तुम इसकी जानकारी न दो। और रैना कहीं ना कहीं उसे बताती है कि मैं किसी को नहीं बताऊंगी, मैं तुम्हें बचा लूँगी, तुम इसे पर्दे के पीछे उसे छुपा देती है। जब छुपा देती है, सैनिक अंदर आते हैं, उसे उस सैनिक अंदर आते हैं, उसे बहुत सारी जगहों पर खोजते हैं, पूरा घर छान मारते हैं, लेकिन कहीं उन्हें सैनिक जो होता है वह सैनिक उन्हें नहीं मिलता है। तो और वो पूरे सैनिक जो वहाँ से फिर चले जाते हैं। तो फिर चले जाते हैं तो जो रैना रहती है वह उसको उन दोनों में काफ़ी बात होती है और सैनिक उसे बताता है कि कैसे उसने उस ये पिस्तौल जो है या पिस्तौल में गोलियाँ नहीं है, जब यह वार में भी जाता है तो अपने पॉकेट में चॉकलेट लेके जाता है। तो यहीं पे रायना जो है उसे चॉकलेट क्रीम सोल्जर के नाम से भी उसे कहीं रिसाइड करती है, चॉकलेट क्रीम सोल्जर। और वह उसे बताती है कि मैं अपनी मम्मी को बुला के ला रही हूँ जो हम लोगों की मदद करेगी। ठीक, तो वो अपनी मम्मी को बुलाने चली जाती है। जैसे ही उसकी मम्मी आती है, या सोल्जर युद्ध से इतना थका रहता है या भाग भाग के थक गया रहता है कि उसे जैसे ही बेड पे बैठता है उसे नींद आ जाती है। जब उसकी माँ और रैना, यानी माँ कौन, कैथरीन पेटकॉप, और रैना जब आके देखने को सैनिक बेड पे सोया रहता है तो उसे देख के उसे देख के रैना के मुंह से पुअर डार्लिंग शब्द निकलता है, पुअर डार्लिंग, जिसे सुन के कैथरीन काफ़ी हैरान रह जाती है। कहीं ना कहीं रैना के मन में उस सैनिक के प्रति एक प्यार और एक सॉफ्ट कॉर्नर उत्पन्न हो चुका रहता है और उससे लेके यहीं पे वो चीज़ें हैं। और रैना जैसे ही होता है उसकी रैना और रैना की माँ ने उसे कोट दे के, कोट के भेष में लुका के उसे वहाँ से भगा देते हैं अगले दिन। फिर जो यहाँ पे पार्ट वन ख़त्म हो जाता है। अब इसमें जो एक्ट टू यानी एक्ट टू की बात करें तो एक्ट टू शुरू होता है कुछ महीनों बाद, यानी अठारह सौ अठारह सौ छियासी के विंटर का जो महीना बीत जाता है, छः महीने बाद एक्ट टू शुरू शुरू होता है। युद्ध जो होता है सर्बिया और बुल्गारिया का ख़त्म हो चुका रहता है। मेजर पेटकॉप और जो सर्जियस रहता है युद्ध से वापस आ जाए आ गए रहते हैं, वो लोग बहुत ही खुश हैं। लेकिन जो एकमात्र सर्जियस है वह खुशी नहीं है, क्योंकि युद्ध जीतने के बाद भी उसको प्रमोशन नहीं मिला है। और कहीं ना कहीं वह जानता है कि वह उस युद्ध जो जीता है वह कहीं ना कहीं गलत प्रक्रिया, गलत नीति, उसमें रॉन्ग वे में ही युद्ध जीता है, जिसको लेकर अंदर से वो ग्लानि रहता है और उसे प्रमोशन नहीं दिया जाता है। जिससे परेशान होकर वह सर्जियस क्या करता है, वह बोलता है कि मैं कहीं ना कहीं अब रिजाइन देने के मूड में हूँ और रिजाइन देना चाहता है। अब इसी बीच जो पेटकॉफ, मेजर पेटकॉफ रहते हैं, कैथरीन से बात करने चले जाते हैं और यहीं पर हाई लव सीन होता है जिसमें सर्जियस और रैना, बेसिकली सर्जियस और रैना जो हैं वहीं अकेले रह जाते हैं। तो सर्जियस और रैना आपस में बात करते हैं। अब सर्जियस जब उसको बताता है कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ और इस तरह बात होने लगती है, तब वहाँ से रैना चली जाती है। तब वहीं पे लौका आती है। लौका क्या करती है, लौका आती है और सर्जियस की महाराज इनको देख के, क्योंकि जैसा मैंने बताया कि लौका बहुत खूबसूरत लड़की है और यह नौकरानी रहती है, इसकी हाई एम्बिशंस भी रहते हैं। तो सर्जियस लौका का क्या करता है, हाथ पकड़ लेता है, जिसका हाथ पकड़ लेता है। लौका ये जानती रहती है कि सर्जियस इसको क्यों हाथ पकड़ रहा, कहीं ना कहीं लौका की भी मर्जी रहती है। लौका ने उसे चढ़ाती है, बोलती है कि मैं नौकरानी हूँ, तुम मेरे साथ ये करना चाहते हो, मुझसे कौन शादी करेगा। तो कहीं ना कहीं सर्जियस उसे फ्लर्ट करता है और कहीं ना कहीं उसका एक जो प्यार है लौका के प्रति यहाँ उसे शो करता है कि कैसे चीज़ें क्या होती हैं। जब एक्ट की शुरुआत, एक्ट टू में, एक्ट टू में ये चीज़ें होती हैं, तभी एंट्री होती है ब्लंट चिली का। ब्लंट चिली क्या करने आता है मेजर, मेजर, ए, मेजर पेटकॉफ के घर, वो कोट वापस करने आता रहता है कि जो कोट, और हाँ जी बिल्कुल सही आप समझे, यह सैनिक वही रहता है जो एक्ट फर्स्ट में जिसका नाम मेंशन नहीं किया गया रहता है, जिसे रैना ने अपने घर में छुपाया हुआ था। यह रहते हैं बर्नचिली महाराज, और यह आते हैं कोट देने वापस करने। तो जब यह कोट देने वापस करने आते हैं तो यह रैना और कैथरीन पेटकॉफ इसे देख लेते हैं कि यह तो कोट देने आते हैं, और रैना इसे देखते ही चिल्लाती है चॉकलेट क्रीम सोल्जर, यानी इतनी ज़ोर से चिल्लाती है। और, और कहीं ना कहीं कैथरीन पेटकॉफ और रैना पेटकॉफ के पेटकॉफ ये जानते हैं कि यह वेंचुअली आ गया है, अगर इसको पता चल गया हमारे मेजर पेटकॉफ को और सर्जियस को तो कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए, तो वह उसे छुपाना चाहते हैं, लेकिन वह छुपा नहीं पाते हैं। उसको जैसे ही वो देखते हैं निकोला इसकी रिवेल कर देता है कि कोई आदमी आया हुआ है। तो मेजर पेटकॉफ उसको बुलाते हैं कि अरे मेजर आओ तुम बैठो, और जब यह देख मेजर बैठते हैं और वो बताता है कि मैं यहाँ पे कोट देने आया हुआ हूँ, तो ये लोग देख के चीज़ें काफ़ी फ्रेंडली हो जाती हैं। और यह देख के कि वो चीज़ें कैसे यहाँ पे बदलाव हो रहा है कि बर्नचिली वहाँ पे कैसे है, तो वहाँ पे लौका इसको बताती है सर्जियस को कि एक आदमी, जैसे कि आप लोग बता रहे थे, पेटकॉफ और सर्जियस बात करते हैं कि युद्ध के दौरान एक आदमी, आदमी आया था हमारे शहर में जिसको एक लेडीज़ ने अपने घर में छुपाया हुआ था। वह लेडीज़ कौन है ये नहीं जानते हैं। तभी लौका सर्जियस को बताती है कि वह लेडीज़ रायना है जिसने इस ब्लंटचिली को युद्ध के रात अपने घर में छुपाया हुआ था। यह बात सुन के सर्जियस को बहुत ही गुस्सा आ जाती है और वह जो आदमी कोट लौटाने आया हुआ था वही ब्लंटचिली है। और वह ये भी लौका बताती है कहीं ना कहीं रायना और ब्लंटचिली में कुछ लव वगैरह चल रहा है, ठीक। तो ये चीज़ें यहाँ पे होती हैं। तो सर्जियस को काफ़ी गुस्सा आता है, तो अब सर्जियस उनसे क्या करता है कि उससे मिलने जाता है और उससे एक लड़ाई के लिए कहता है कि आओ अब हम तुम एक लड़ाई करते हैं, लड़ाई करते हैं, ड्यूल के लिए उसे बुलाता है। लेकिन यहाँ पे जो है ब्लंटचिली उस ड्यूल को नहीं करता है। और यहीं पे एक लाइब्रेरी का एक थर्ड में लाइब्रेरी की सीन शुरू होती है। उसी लाइब्रेरी में मेजर पेटकॉप और सर्जियस कुछ प्लान करने रहते हैं जिसमें ब्लंटचिली उनकी हेल्प करता है, वहीं पे लड़ाई का एक माहौल बनता है, लेकिन ये लड़ाई हो ही नहीं पाती है। ब्लंटचिली इस लड़ाई को इग्नोर कर देता है और उसको कहता है कि भाई लड़ाई वड़ाई से कोई मतलब होता नहीं है, ये सब चीज़ें बेकार में है। और कहीं ना कहीं ब्लंटचिली को उसने मशीन भी कहा है कि वो मशीन की तरह काम करता है भाई। तो एक ये चीज़ें यहाँ पे होती हैं, तभी रैना की एंट्री होती है, आ, रैना की एंट्री होती है और रैना उसको, रैना का जो प्यार होता है ब्लंटचिली के प्रति ये यहाँ पे शो करता है। ब्लंटचिली को इन दोनों की शादी के लिए जो मेजर पेटकॉफ हैं वह राज़ी हो जाते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं जो ब्लंटचिली एक हाई फैमिली से बिलोंग करता है, इसके पास कई सारे स्टेबल, कई सारे होटल्स हैं, तो एक माँ बाप होने के नाते भी सिक्योरिटी रहती है कि पैसा, लड़का पैसे वाला है, चलो रैना की शादी कर देते हैं, ठीक। तो ब्लंटचिली यहाँ पे इससे यहाँ पे रैना शादी हो जाती है। और जो यहाँ पे एक रहता है सर्जियस, इसकी शादी लौका से, क्योंकि कहीं ना कहीं उससे लौका से प्रेम भी करता है, तो इन दोनों में प्यार हो जाता है। लौका और सर्जियस लास्ट में शादी कर लेते हैं। हाँ, एक एक और करेक्टर जिसके बारे में बताना यहाँ पर ज़रूरी है, निकोला। ये इतना बदनसीब रहता है कि ये नौकर रहता है, जबकि लौका और निकोलस की कहीं ना कहीं सेटिंग पहले से ही थी कि इन दोनों शादी करने वाले रहते हैं, लेकिन जब लौका को मौका मिलता है सर्जियस शादी करने का, तो वो कहीं ना कहीं सर्जियस को स्वीकार कर लेती है और निकोला को छोड़ देती है। तो कहानी के अंत में हम देखते हैं कि दो जोड़े शादी करते हैं, एक रैना पेटकॉफ शादी करते हैं ब्रंचिली से, ठीक, और जो सर्जियस शादी करता है लौका से। तो ये दोनों लोग की ये पूरी ओवरऑल एक कहानी है जिसमें यह दिखाया गया है कैसे ये चीज़ें रोमांटिक वे में घटती हैं। तो दोस्तों ये पूरी कहानी है, आप ज़रूर बताइएगा कि ये कहानी आपको कैसे लगी। Arms and Man अगली स्टोरी के लिए इसी तरह मेरे साथ बने रहें। Okay, thank you.